नमस्कार मित्रों आज हम चर्चा करने वाले हैं एक बहुती खास उपाई पर आज हम चर्चा करेंगे बुद्ध ग्रया के बारे में और उसके विशेश उपाई के बारे में बुद्ध ग्रया जिनका खराब होता है उनको वाणी दोश रहता है वो बोलते कुछ है चाहते कुछ है बोलना निकल कुछ जाता है गालियां देना गलत शबद बोलना हैबिट में ना होते हुए भी वो बोल जाते हैं इसके साथ साथ बोलते हुए अटकना दातों में परिश का कारक है इसलिए यदि हमारी वानी गलत हो जाती है तो हमें बहुत जगा लॉस होता है समाज में हमारी इज्जत नहीं रहती घर में भी हमारा जो है बोलना उसके कारण कलेश बढ़ जाता है अब इस बुद्ध ग्रय को हम जर्नली कैसे खीक कर पाए कुंडली में यदि आप कुंडली दिखाना चाहें तो अलग बात है नहीं तो यह जर्नली उपाए आप जरूर किया करें एक तो फिटकरी आप उसका चूरा करके रख लें रात को सोते समय आपको उससे दांत साफ करने चाहिए तो तालिस दिन तक यह उपाए करें इसके साथ साथ यदि बुद्ध ऐसा खराब है कि बिजनस में भी लोगस दे रहा है तो आपको पांच मुली पत्ते उतार कर अपने सर से अंटिक लोग साथ बार घुमा करके जल परवा करने चाहिए बुद्ध वार वाले दिन सूरे अस्त से दो घंटे पहले या सूरे उदे के दो घंटे के बीच में इसके साथ सब आप बुद्ध के लिए पन्ना भी पहन सकते हैं जो की रतन है उसके लिए आप पुंडली जरूर दिखा लें बुद्ध ग्रेजिन का मंदा होता है उनको स्वास्ते से समंदित परिशानिया नाडी तंतर से समंदित परिशानिया भी रहती है उसके लिए या दुर्गा जी की उपासना करें और बुद्वार वाले दिन दुर्गा मंदिर जाकर छोटी बच्चियों को आप मिठाई के रूप में सफेद बर्फी खिलाया करें ये कुछ बुद्ध के छोटे-छोटे उपाएं हैं अधिक जानकारी के लिए आप नीचे की एगए फोन नमबर पर संपर्व कर सकते हैं हम आपके कुणले देखकर और अधिक जानकारी दे पाएंगे धन्यवाद जैवाद अधर